Welcome to Future Zone Academy. आज हम क्लास ट्वेल्थ के chemistry सेक्शन के बारे में बात करते हैं। chemistry सेक्शन में हमारा चैप्टर चल रहा था पृष्ठ रसायन। आज हम इसी चैप्टर से आपको तीन से लेकर चार मार्च तक का वो टॉपिक बताने जा रहे हैं जो आपका हर साल पेपर में आता रहता है। ओके, अगर आप हमारे special batch से जुड़ना चाहते हैं तो आप special batch से जुड़ने के लिए eight seven five five zero eight four one four eight पर आप संपर्क कर सकते हैं। इस बैच में आपको कैसे पढ़ाया जाएगा इसके लिए आप एक वीडियो देख सकते हैं जो हमारे चैनल पर ही पड़ी है, जिसका नाम है ऑनलाइन कैसे पढ़ें। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आज का टॉपिक है हमारा कोलाइडी कणों का वर्गीकरण। पिछले लास्ट टॉपिक में मैंने आपको बताया था कि कोलाइडी कणों को हम किस किस प्रकार से बांट सकते हैं, तो आज हम उनको आपको सामने मतलब वर्गीकृत करके दिखाएँगे। तो पहला टॉपिक है हमारा अवयवी कणों की भौतिक अवस्था के आधार पर कोलाइडी कणों का वर्गीकरण। तो कोलाइडी कण कितने प्रकार के होंगे तो आज हम इसके बारे में आपको बताएँगे। किसकी अवस्था पर कर रहे हैं आप लोग? भौतिक अवस्था के आधार पर। मैंने आपको शायद बताया होगा, तो नहीं बताया होगा तो मैं यहाँ पर बता दूं। तो भौतिक अवस्था के आधार पर अगर हम अवस्था की बात करें तो एक तो हमारे पास गैस होती है, एक लिक्विड होती है, एक हमारे पास सॉलिड होता है। तो तीन ही गैस हो पाती हैं। अगर हम इनके बारे में बात करें तो हम तीन ही तीन प्रकार के निकाल सकते हैं, यानी गैस, लिक्विड, सॉलिड। और यहाँ पर भी हम क्या कर सकते हैं, तीन यानी गैस, लिक्विड, सॉलिड। और यानी यहाँ पर भी हम तीन की बात कर सकते हैं, गैस, लिक्विड, सॉलिड। यानी हम टोटल नौ प्रकार के इनसे क्या प्राप्त कर सकते हैं, पदार्थ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि गैस गैस का कोई भी कोलाइडी विलयन नहीं होता है। गैस गैस का क्या होता है, कोई भी कोलाइडी विलयन नहीं होता है। तो जब इसका कोई कोलाइडी विलयन नहीं होता है तो इस कारण हमारे पास टोटल कितने कोलाइडी विलयन हो जाते हैं, तो वे हो जाते हैं हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ। यानी टोटल इस अवस्था पर हमारे पास आठ प्रकार के कोलाइडी विलयन प्राप्त होते हैं। ओके, तो कोलाइडी विलयन कितने होंगे, आठ प्रकार के होंगे। तो कौन कौन से होंगे, गैस और लिक्विड होगा, यानी गैस सॉलिड होगा, लिक्विड गैस होगा, लिक्विड लिक्विड होगा, लिक्विड सॉलिड होगा, सॉलिड गैस होगा, सॉलिड लिक्विड होगा और सॉलिड सॉलिड होगा। आप लोगों को नोट्स में एक स्पेशल तालिका दी गई होगी जो आप अच्छे से मतलब कवर करिएगा। प्रत्येक के ऊपर आप एक एक एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा। ओके, और उनको आप ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि इस टॉपिक से आपका एक मार्क्स का क्वेश्चन आता है और आप लोग याद रखिए एक मार्क्स मतलब बूंद बूंद से आपका घड़ा भरता है। ओके, तो आप लोग एक मार्क्स को अच्छे से कवर करिएगा। ओके, आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा परिक्षेपण माध्यम की प्रकृति के आधार पर वर्गीकरण। तो आप यहां पर देखेंगे, यहां पर आपके बहुत सारे प्रकार होते हैं, लेकिन यहां पर मैंने आपको कुछ ही चुनिंदा बताने के प्रयास किए हैं। कौन कौन से, एक तो एल्कोसोल, एक एरोसोल, एक हाइड्रोसोल, एक बेंजोसोल। मैं यहाँ पर चार के बारे में ही बात करूंगा। टॉपिक तो आपके यहाँ पर बहुत ज्यादा हो जाते हैं। यहाँ पर आपका हाइड्रोसोल भी एक अच्छा एग्जाम्पल हो जाता है, जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर मेन मेन ही आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, परिक्षेपण माध्यम मतलब जिसमें आपका परिक्षेपित प्रवस्था आपकी मतलब घोली जाती है फिर मिलाई जाती है। अगर आपका माध्यम अल्कोहल होता है, क्या होता है आपका माध्यम अल्कोहल होता है, तो आपका जो कोलाइडी विलयन होगा उसको हम एल्कोसोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एल्कोसोल। अगर आपका प्रक्षेपण माध्यम आपका होता है एरोसोल, यानी आपका एयर होती है, यानी वायु होती है, अगर आपका प्रक्षेपण माध्यम आपका वायु होती है यानी गैस होती है, तो आप उसको क्या बोलते हैं? एरोसोल बोलते हैं। उस कोलाइडी विलयन को आप क्या बोलते हैं? एरोसोल बोलते हैं। अगर आपका प्रक्षेपण माध्यम हाइड्रो, हाइड्रो मतलब जल होता है, क्या होता है? जल होता है, तो आपका जो कोलाइडी विलयन होगा उसको हम बोलते हैं हाइड्रोसोल। क्या बोलते हैं उसको? हाइड्रोसोल। क्लियर। अगर आपका प्रक्षेपण माध्यम क्या होता है? बेंजीन होता है। क्या होता है? बेंजीन होता है, तो आपका जो भी कोलाइडी विलयन होगा उसको हम क्या बोलते हैं? बेंजोसोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको? बेंजोसोल। तो इस प्रकार आपके चारों के चारों पॉइंट अच्छे से कवर हो गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। परिक्षिप्त प्रवस्था पर आवेश के आधार पर, याद रखिए आवेश के आधार पर आपकी जो कोलाइडी विलयन होंगे वो केवल दो प्रकार के होंगे। कितने प्रकार के होंगे? केवल दो प्रकार के होंगे। एक तो आपका कौन सा होगा? धनात्मक कोलाइड, दूसरा आपका होगा ऋणात्मक कोलाइड। तो पहले हम धनात्मक कोलाइड के बारे में बात करते हैं। वे कोलाइडी विलयन जिनमें आपका जो विद्यमान होगा प्रक्षिप्त प्रवस्था होगी, क्या होगी? प्रक्षिप्त प्रवस्था होगी, यानी ये जो आपकी प्रक्षिप्त प्रवस्था होगी अगर वो आपकी धनात्मक आवेश ग्रहण कर रही है या फिर उस पर पॉजिटिव आवेश है, तो आपका कोलाइडी विलयन क्या होगा? धनात्मक कोलाइड होगा। जैसे आप इसे एग्जांपल ले सकते हैं, कौन कौन से? एफ ई ओ एच का होल थ्राइस, ये इसका अच्छा एग्जाम्पल है। दूसरा आपका क्रोमियम ओ एच का होल थ्राइस भी इसका अच्छा एग्जाम्पल है। तो आपके अगर हमारे पास परीक्षित प्रवस्था पर धनात्मक आवेश है तो आपका कोलाइड क्या होगा? धनात्मक कोलाइड होगा। और अगर आपका परीक्षित प्रवस्था पर जो कोलाइड है यानी आपका आवेश है वो क्या है? ऋणात्मक है, तो आपका ऋणात्मक कोलाइड होगा। बहुत इजी परिभाषा है। क्या है डेफिनेशन? अगर आपका किसी कोलाइड विलयन में परीक्षित प्रवस्था पर ऋणात्मक आवेश है तो आपका ऋणात्मक कोलाइड होगा। इसके अच्छे से एग्जांपल आप क्या ले सकते हैं? इसमें आप धातुओं के सोल ले सकते हैं, ठीक है, कॉपर का सोल, एजी का सोल, और यहाँ पर आपका एयू का सोल, या फिर आप प्लेटिनम का सोल। यहाँ पर आप एक चीज देखिए, आपका मतलब एग्जाम्पल थोड़ा उल्टा है, जो आपके प्लस के थे वो आपके माइनस में काउंट हो रहे हैं, यानी ऋणात्मक में हो रहे हैं, क्योंकि धातु आपकी प्लस की होती है। और जो आप देख रहे थे पीछे वो आपके माइनस के थे, वो आपके किसमें हो रहे हैं? प्लस में, कोलाइड में मतलब काउंट हो रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर आपका ऋणात्मक कोलाइड बनता है तो वो धनावेश के कारण बनता है, ओके, क्योंकि धनावेश ही माइनस को अट्रैक्ट करता है, ओके। आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। प्रक्षेपण माध्यम व प्रक्षिप्त प्रवस्था के मध्य अन्योन्य क्रिया के आधार पर वर्गीकरण। अन्योन्य क्रिया मतलब उनके मध्य कौन सी क्रिया होती है उसके आधार पर वर्गीकरण। इस आधार पर भी ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो द्रव स्नेही, एक द्रव विरोधी। द्रव स्नेही वे होंगे जो पानी में मिलाने पर अपना स्नेह दिखाने के बाद यानी जुड़ने के बाद आपका कोलाइडी विलयन का निर्माण कर लेते हैं, ओके। एक बार मैं आपको परिभाषा बता देता हूं, मतलब सुना देता हूं पढ़ करके। वे पदार्थ द्रव विरोधी सॉरी द्रव स्नेही कोलाइड कहलाते हैं जो द्रव या प्रक्षेपण माध्यम में मिलाने पर आपका कोलाइड विलयन बना लेते हैं, आसानी से कोलाइड विलयन बना लेते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? द्रव स्नेही कोलाइड बोलते हैं। या आपके अगर जल में मिलते हैं। किसमें मिलते हैं? जल में मिलते हैं। तो इनको हम जल स्नेही बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जल स्नेही कोलाइड बोलते हैं। और अगर ये आपके है ना एल्कोहल में मिलते हैं तो आप लोग याद रखना एल्कोहल स्नेही कोलाइड बोलते हैं। इनके आप अच्छे अच्छे एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। आपका इसका एग्जाम्पल देखिए द्रव स्नेही का, इसका एग्जाम्पल आपका प्रोटीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रोटीन हो जाएगा। इसका अच्छा एग्जाम्पल आप एंजाइम ले सकते हैं। इसका अच्छा एग्जाम्पल आप स्टार्च भी ले सकते हैं। इसका एक और एग्जाम्पल आप कोई से भी ले सकते हैं जो जल में क्या हो सकता है, घुल जाता है। तो आप लोग इसको समझ गए होंगे। तो द्रव स्नेही की परिभाषा आपकी क्या होगी? वे कोलाइडी विलयन या फिर कोलाइडी पदार्थ जिन्हें आप है ना प्रक्षेपण माध्यम में मिलाने पर आपका कोलाइडी विलयन आसानी से प्राप्त हो जाता है या बन जाता है, उनको हम क्या बोलते हैं? जल स्नेही कोलाइड बोलते हैं। इसी तरह बात करते हैं हम यहाँ पर द्रव स्नेही जल स्नेही आपने देख लिया। अब हम बात करते हैं द्रव विरोधी कोलाइड की। यहाँ पर आपकी परिभाषा कैसे बनेगी? वे पदार्थ जो आपके द्रव या परीक्षण माध्यम के संपर्क में आने पर बिल्कुल भी कोई कोलाइडी विलयन प्राप्त नहीं करते हैं या फिर प्राप्त करने में आपके सक्षम नहीं होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? द्रव विरोधी कोलाइड बोलते हैं। और अगर आपका माध्यम जल हो, क्या हो आपका माध्यम जल हो, तो हम इनको क्या बोलेंगे? जल विरोधी या जल आपके विरागी कोलाइड बोलते हैं। ओके, आप लोग इसको इसके परिभाषा के आधार पर दे सकते हैं क्योंकि ये इसका क्या है, जस्ट उल्टा है। ओके, इसके एग्जाम्पल आप ले सकते हैं धातु सोल। क्या ले सकते हैं इसका एग्जाम्पल? आप धातु सोल ले सकते हैं। दूसरा अच्छा एग्जाम्पल है इसका धातु सल्फाइड। ये सब आपके द्रव विरोधी होते हैं क्योंकि धातु सोल द्रव में बिल्कुल भी नहीं घुलता है। आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा कोलाइडी कणों के आधार पर वर्गीकरण। तो पहले हमारे पास इस आधार पर आप समझ लीजिएगा, तो इस आधार पर आपके तीन प्रकार के कोलाइडी, मतलब जो वर्गीकरण के आधार पर देखें तो कोलाइडी कण होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। एक तो बहुआण्विक, एक वृहदाण्विक, एक हमारे पास संगुणित। कौन सा होता है? संगुणित। तो मैं तीनों के बारे में आपको बता दूं। तो पहले हम बहुआण्विक की बात करते हैं। आप लोग इस चीज को ध्यान से समझिए क्योंकि ये तीनों टॉपिक आपके एक एक नंबर में पेपर में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आप देखिए जो आपका बहुआण्विक कोलाइड होता है वो आपका कौन सा होता है? वो होता है वे कोलाइडी पदार्थ जिनके विलयन में, जिनके क्या होता है विलयन में कोलाइडी कण या परमाणु या फिर अणु झुंड या समूह के रूप में होते हैं। किसके रूप में होते हैं? झुंड या समूह के रूप में होते हैं और इन्हें हम क्या बोलते हैं? बहुआण्विक कोलाइड बोलते हैं। याद रखना इसकी यही खास बात है, इसमें झुंड या समूह के रूप में कण पाए जाते हैं। ओके, इसके अच्छे अच्छे एग्जाम्पल आप ले सकते हैं गोल्ड सोल, गोल्ड का विलयन। दूसरा आप यहाँ पर इसका अच्छा एग्जाम्पल वो भी ले सकते हैं धातु सोल, लेकिन आप यही एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा। अब बात करते हैं वृहद आणविक या वृहद अणुक कोलाइडी के बारे में। इसमें क्या होता है? इसमें कोलाइडी कण बड़े अणु के रूप में विद्यमान होते हैं। वृहद लिख रहा है ना, तो बड़े अणु विद्यमान होते हैं। जितने भी कोलाइडी कण होते हैं वो बड़े अणु के रूप में विद्यमान होते हैं। क्लियर? और यहाँ पर एक बात और आप याद रखिए, ये जिनके भी अणु में होते हैं ये आपके कई परमाणुओं के मिलकर बने होते हैं, बहुत बड़े बड़े अणु होते हैं, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं? वृहद आणविक, वृहद अणुक कोलाइडी विलयन बोलते हैं। क्लियर? आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, संगुणित कोलाइड के बारे में बात करते हैं। इसका अच्छा एग्जाम्पल आप ले सकते हैं सेलुलोज। क्या ले सकते हैं आप इसका ये एग्जाम्पल जरूर याद करिएगा, सेलुलोज। दूसरा हम इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं प्रोटीन। ये हमारे क्या होते हैं, बहुत बड़े अणु के रूप में होते हैं। इसके बारे में हम लास्ट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। अब बात करते हैं हम संगुणित कोलाइड की। संगुणित कोलाइड में क्या होता है, वे कोलाइड होते हैं जो हमारे पास छोटे छोटे होते हैं और बाद में जुड़ जुड़ करके बहुत बड़ा बना लेते हैं और आपका कोलाइड विलयन प्राप्त कर लेते हैं। इसमें आपका संगुणन होता है। संगुणन का मतलब जुड़ते हैं और जुड़ करके आपका कोलाइड विलयन प्राप्त करते हैं। इसका अच्छा एग्जांपल आप सरफ ले सकते हैं। सरफ के द्वारा जो झाग बनते हैं, आप देखेंगे जो झाग होते हैं वो आपके इकट्ठे होकर के खूब सारा मतलब विलयन तैयार करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, मिसेल बोलते हैं। तो ये आपके संगुणित कोलाइड हो गए। इसका आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, क्या ले सकते हैं, साबुन तथा अपमार्जक आदि। ये आपके साबुन हुआ या अपमार्जक यानी सर्फ हुआ, ये इसके अच्छे एग्जाम्पल होते हैं। अब बात करते हैं हम क्रांतिक मिसल सांद्रता की। यह आपका दो नंबर में बहुत बार पेपर में आ चुका है और आप इसको ध्यान से समझिएगा। क्रांतिक मिसल सांद्रता आपकी होती क्या है, याद रखना, एक निश्चित तापमान पर अगर आपका टेम्परेचर फिक्स हो तो उस तापमान पर हमारे पास अपमार्जक या साबुन की एक ऐसी सांद्रता होती है जिस पर आपकी मिसेल बनती है। अगर उससे कम आपकी सांद्रता हो जाए तो आपकी मिसेल नहीं बनती है, तो उस सांद्रता को हम क्या बोलते हैं, क्रांतिक मिसेल सांद्रता कहते हैं। याद रखना, क्रांतिक मिसेल सांद्रता को आप अच्छे से याद करिएगा। एक बार दोबारा से बता रहा हूं, किसी भी विलयन की या कोलाइडी विलयन की वो सांद्रता जो आपकी मिसेल सांद्रता बनाने के लिए बहुत जरूरी होती है, अगर उससे कम सांद्रता होती है तो उस पर आपका कोलाइडी विलयन नहीं बनता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं क्रांतिक मिसेल सांद्रता। इसको इंग्लिश में शॉर्ट में सी एम सी कहते हैं। कभी-कभी पेपर में सी एम सी को परिभाषित कीजिए ऐसे भी लिखा पेपर में आ सकता है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब हम बात करेंगे मिसेल की। मिसेल क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर आप देखिए मिसेल क्या होता है। यहाँ पर मैं आपको अच्छे से समझाने का प्रयास करूंगा कि मिसेल होता क्या है। तो देखिए आपका जब हम क्या करते हैं, कोई अगर हमारे पास कोई गंदगी होती है, मान लो हमारे पास कोई कपड़े का पार्ट है, ये मैंने थोड़ा कपड़ा ले लिया है और इस कपड़े पर ही मैंने देखा तेलीय पदार्थ ये आपका लग रहा है, ये आपकी क्या है, गंदगी है। हमने क्या किया, साबुन इस पर रगड़ी। साबुन में क्या होता है, एक प्लस का सिरा होता है, एक हमारे पास माइनस का सिरा होता है। जो आपका प्लस का सिरा होता है वो क्या होता है, वो हमारा जल रागी होता है, यानी जो जल के साथ स्नेह मतलब करते हैं। और एक होता है जल विरोधी, जो हमारे पास क्या होता है, तेल के साथ मिलता है। तो पहले क्या होता है, ये हमारे पास इसके साथ थोड़ा सा जुड़ेगा, थोड़ी देर बाद आपका क्या होगा, ये मान लो अगर आपकी अवस्था ऐसे थी तो ये थोड़ी बाहर को निकल जाएगी और इसके साथ आपका ये कण ऐसे ऐसे जुड़ जाएंगे और ये सारे कण आपके बाहर, ये आपके प्लस के इधर होंगे और जो तेलीय पदार्थ है माइनस के आपके इसके साथ जुड़ते चले जाएंगे। फिर क्या होगा, फिर आपका एक मतलब फॉर्मेशन हो जाएगी, यानी ये आपका संगुणित हो जाएंगे। संगुणित होने के बाद कोलाइडी विलयन का निर्माण कर लेंगे और निर्माण करने के बाद आपका क्या हो जाएगा, ये कण थोड़ा बाहर निकल जाएगा, ऐसे हो जाएगा और ये हमारे पास तेलीय पदार्थ है और ये हमारा कपड़े से थोड़ा अलग हो जाएगा और इसके साथ हमारे पास ये क्या होते चले जाएंगे, ये हमारे पास होते चले जाएंगे, यानी कि हमारे पास जो प्लस के धातु के थे और जो हमारे पास जो माइनस के थे वो तेल के साथ ये आपके जल के साथ जुड़ जाएंगे और ये आपका बन जाएगा मिसेल। इसे हम क्या बोलते हैं, मिसेल बोलते हैं। जैसे ही आप इसके ऊपर जब पानी का प्रेशर मारेंगे, पानी में डालेंगे इसको, तो ये कण पानी के साथ में आगे चले जाएंगे क्योंकि जल से नहीं है, और इसलिए आपका कपड़ा क्या हो जाएगा, साफ हो जाएगा। यह आपकी प्रक्रिया साबुनीकरण कहलाती है। और ये आपकी फॉर्मेशन जो आपका ये बना, इसको हम क्या बोलते हैं, मिसेल बोलते हैं। ओके, आपका इंपॉर्टेंट है मिसेल आपका कैसे बनता है, आप इसको समझ गए होंगे। और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके सामने जल्द से जल्द अच्छी से अच्छी वीडियो पेश कर सकें। Okay, thank you.